आज के मध्यप्रदेश में एक आदिवासी जिले बैतूल में जन में मुहमद हिदायतुला की शुरुवाती पढ़ाई रायपूर और नागपूर में हुई इंग्लेंड से कानून पढ़कर लोटे और नागपूर में वकालत शुरू की नागपूर में उन्होंने कुछ समय कानून के छात्रों को भी पढ़ाया उनके चात्रों में पीवी नर्सिम्हराव भी थे जो बाद में प्रधान मंत्री बने नागपूर में जज़ बने और कुछ दिन बाद वो मध्यप्रदेश हाई कोर्ट के मुख्य नयायधीश थे दिसंबर 1958 में ज़स्टिस हिदायत उल्ला सुप्रीम कोर्ट में नयायधीश बनाए गए 25 फरवरी 1968 को वो भारत के मुख्य नयायधीश नियुक्त हुए 1979 में वो 35 दिन कार्यवाहक रास्ट्रपती रहे इसके लिए उन्हें मुख्य नयायधीश का पद छोड़ना पड़ा जस्टिस जेसी शाह कार्यवाहक मुखिनिया अधीश बने और उन्होंने मुहम्मद हिदायतुल्ला को कार्यवाहक रास्ट्रपती पद की शपत दिलाई सुप्रीम कोड से रिटायर होने के बाद जस्टिस हिदायतुल्ला मुंबई चले गए लेकिन नौ साल बाद उन्हें फिर दिल्ली आना पड़ा वो देश के उपर रास्ट्रपती चुने गए थे इस पद पर रहते हुए उन्हें एक बार फिर कार्यवाहक रास्ट्रपती के तौर पर काम करना पड़ा 30 अगस्त 1984 को वो राजसभा के सभापती और उपरास्ट्रपती पद के भार से मुख्थ हुए कानून पर अनेक किताबों के लिखक मुहमद हिदायतुल्ला की लोग प्रियता का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि जब वो सेवा निवर्थ हुक कर मुंबई जाने के लिए नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पहुँचे तो विदायी देने वालों में प्रहान मंत्री इंदिरा गांधी उपरास्ट्रपती आरवेंकर रमन और ग्रह मंत्री पीवी नरसिम राव समेत अनेक विपक्षी नेत शामिल थे 18 सितंबर 1992 को दिल का दोरा पढ़ने से मुंबई में उनका निधन हो गया